हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज है जुलाई की 28 तारीख। सबसे पहले आप सभी छत्तीसगढ़ वासियों को हरेली अमावस्या की बहुत बहुत बधाई। आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ लगभग 20 ऐसे प्लांट जिसको आप डिवाइड करके एक से कई सारे प्लांट मानसून सीजन में फ्री में ही तैयार कर सकते हैं। वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें। काफ़ी सारे महंगे महंगे प्लांट आपको देखने को मिलेंगे जिसे आप फ्री में ही अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला जो प्लांट है हमारा अरिका पाम है। ये मेरा प्लांट जो देख रहे हैं वो लगभग तीन साल पुराना प्लांट है और अभी देखिए इसमें कितने सारे नए नए बेबी प्लांट्स बन चुके हैं। और यदि मैं इसे डिवाइड करके अलग-अलग पॉट तैयार करना चाहूँ तो मेरे लगभग छः से सात पॉट रेडी हो जाएंगे फ्री में ही। और काफ़ी महंगा मिलता है ये प्लांट। मैं जब इसे अपने गार्डन में ऐड करी थी तो बहुत छोटा था और मुझे पचास रुपए में वो प्लांट मिल गया था। इतने बड़े साइज़ का यदि आप प्लांट लेने जाएंगे तो लगभग तीन से चार सौ रुपये में आपको मिलेगा। और इसका वीडियो मेरे चैनल पर है, जब मैंने डिवाइड करके इसे कई सारे पॉट तैयार किए थे विंटर सीजन में, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं एरो रूट का प्लांट है, वेरीगेटेड एरो रूट का प्लांट है ये। और इसको भी आप डिवाइड करके कई सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कई सारे नीचे से बेबी प्लांट निकल रहे हैं, जिसको आप अलग सेपरेट करके नया पॉट, नया पौधा रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। और ये बल्ब वाला प्लांट है, इसके नीचे ट्यूबर होते हैं और इसके पत्ते देखिए वेरिएशन इसका बहुत खूबसूरत, और ये भी कॉस्टली मिलता है इसके प्लांट भी। तो इस तरह से फ्री में ही आप अपने गार्डन में नए प्लांट ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो बोस्टन फर्न का प्लांट है। हैंगिंग बास्केट में बहुत खूबसूरत लुक आता है इसका। मेरा ये प्लांट अभी ज़्यादा पुराना नहीं हुआ है, कुछ दिन पहले ही मैंने इसे अपने गार्डन में तीस रुपए में ख़रीदा था सरकारी नर्सरी से, और इसको भी आप डिवाइड करके एक से कई सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो काफ़ी एयर प्यूरीफायर प्लांट माना जाता है, सेंसेवेरिया, और ये ड्रॉफ वैरायटी है, नॉन वेरीगेटेड वाला। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये छोटे से पॉट में लगा हुआ है, लगभग पाँच छः इंच के पॉट में, और इसमें दो नए बेबी प्लांट निकल गए हैं। देख रहे हैं ये यहाँ पर एक है, और ये जो ग्रीन पत्ता आपको दिख रहा है वो नए नए प्लांट यहाँ निकल चुके हैं। तो इस तरह से आप सेंसेवेरिया को भी बहुत सारे पॉट रेडी कर सकते हैं सेंसेवेरिया प्लांट के, और बहुत सारी वैरायटी आपको मिलेगी सेंसेवेरिया में। ये ड्रॉफ नॉन वेरीगेटेड है, इसमें वेरीगेटेड भी आता है ड्रॉप में। और ये देखिए टॉल वैरायटी, टॉल वैरायटी भी देखिए कुछ दिन पहले ही मैंने इसे डिवाइड करके अलग अलग छोटे छोटे पॉट में लगा के रखा हुआ था। और ये देखिए, अब देखिए इस, इसकी ये छोटा पॉट भी अब भर चुका है। देख रहे हैं कितने सारे निकल चुके हैं नए नए बेबी प्लांट। और इंडोर भी आप इसे रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं, जहाँ पर सुबह सुबह की एक दो घंटे की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर। और बहुत सुंदर प्लांट होता है, वातावरण को शुद्ध करता है। और यहाँ देखिए, यहाँ भी मैंने लगा कर रखा हुआ है और ये वेस्ट मटेरियल में लगा हुआ है, जो डिब्बे आते हैं प्लास्टिक के हमारे घरों में बिस्किट वगैरह के, उसी को मैंने दो हिस्से में कट करके लगाया हुआ है। तो छोटे छोटे पॉट में भी ये प्लांट बहुत अच्छे से चल जाते हैं और इस तरह से आप फ्री में बहुत सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। मैं आपको दिखाती हूँ ना, वेरीगेटेड वाला भी है मेरे पास, टॉल वैरायटी, और ये नॉन वेरीगेटेड का है। बहुत सारे पॉट मैंने बना रखे हैं। देखिए, शुरू में मैंने ड्रॉफ वाला पचास रुपये में ख़रीदा था लगभग दो तीन साल पहले, और ये सब तो फ्री के ही प्लांट हैं। ये वेरीगेटेड वाला भी फ्री का ही प्लांट है और जो नॉन वेरीगेटेड टॉल वैरायटी है वो भी फ्री का ही प्लांट है। मैं कहीं से लेके आई थी और ये देखिए, अब देखिए ये पूरा पॉट भर चुका है, आप देख सकते हैं। तो ये पत्ते से भी प्रोपोगेट हो जाता है, इसका आधा लीव भी अभी यदि आप गड़ा देंगे तो आपका प्लांट रेडी हो जाएगा। नेक्स्ट जो प्लांट डिवाइड करके लगाया जाता है वो हमारा मेडिसिनल वैल्यू वाला प्लांट है एलोवेरा। आप सभी जानते हैं कि एलोवेरा का कितना महत्व है। दवाई बनाई जाती है इसकी और बालों में लगाया जाता है, चेहरों में लगाया जाता है इसके जेल को, और बहुत अच्छा प्लांट है। इसको भी डिवाइड करके आप एक से कई सारे बना सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो रियो का प्लांट है और ये सिंपल रियो का प्लांट है, इसमें वेरीगेटेड भी आता है, वो भी है मेरे पास, उसको भी मैं दिखाऊंगी अभी। और हैंगिंग बास्केट में भी बहुत अच्छा लगता है और इसको डिवाइड करके आप एक से कई सारे तैयार कर सकते हैं। नीचे से इसके बेबी प्लांट निकलते रहते हैं और उसको आप सेपरेट करके बहुत सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। बहुत खूबसूरत प्लांट होता है, ऊपर इसका कलर अलग रहता है ग्रीन और नीचे रहता है पर्पल। और ये देखिए ये वेरीगेटेड वाला है, देख रहे हैं कितना खूबसूरत लगता है। और सेमी शेड में चलने वाले प्लांट होते हैं ये, एक दो घंटे की सनलाइट मिले ऐसे जगह पर रखेंगे तो बहुत अच्छे से चलेगा। पूरी तरीके से इंडोर रखेंगे तो थोड़ा सा इसका लीव्स का जो चमक है वो अच्छे से उभर कर नहीं आता है फ्रेंड्स। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें और इस प्लांट को भी आप फ्री में अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो बिगोनिया की वैरायटी है और इसको भी आप डिवाइड करके कई सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। ये फ्लावरिंग प्लांट है, अभी विंटर सीजन में इसमें छोटे-छोटे पिंक कलर के फ्लावर खिलते हैं और बिगोनिया फैमिली से है ये। और इसके पत्ते देखिए, पत्तों की खूबसूरती के लिए ही लगाया जाता है, फूल तो बहुत छोटे-छोटे होते हैं। और देखिए इस तरह से नीचे से बेबी प्लांट निकलते हैं जिसको आप अलग करके नया प्लांट रेडी कर सकते हैं। और यदि इसको भी आप लेने जाओगे तो थोड़ा सा कॉस्टली मिलता है ये भी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आपको दिख रहा होगा, तीन चार बेबी प्लांट्स निकल रहे हैं और इसकी कटिंग भी लग जाती है। मैंने इसे कटिंग से ही रेडी किया है अपने गार्डन में और इसके पत्ते देखिए काफ़ी खूबसूरत होते हैं। तो ज़रूर इस प्लांट को भी आप अपने गार्डन में ऐड करें। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो भी एयर प्यूरीफायर प्लांट माना जाता है और ये भी काफ़ी कॉस्टली प्लांट होता है, महँगा प्लांट होता है और मैंने इसे ढाई सौ रुपये में नर्सरी से ख़रीदा है और देख सकते हैं इससे भी बहुत सारे नए प्लांट आप रेडी कर सकते हैं। नीचे से प्लांट निकलते रहते हैं, बेबी प्लांट, और काफ़ी खूबसूरत पत्ते होते हैं इसके, शाइनिंग पत्ते होते हैं, इंडोर बहुत अच्छे से चलता है, सिरेमिक पॉट में बहुत खूबसूरत लुक आता है। तो ज़रूर इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ऐड करें। नेक्स्ट जो प्लांट है ये भी बहुत महँगा प्लांट है, एग्लोनिमा। एग्लोनिमा में बहुत सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी और कुछ दिन पहले ही मैंने इसे अपने गार्डन में नर्सरी से लाकर ऐड किया था। लगभग ढाई सौ रुपये में मैंने इस प्लांट को ख़रीदा था। जब मैंने इसे ख़रीदा था तो उस समय ये एक ही प्लांट था फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब यहाँ नीचे से एक नया बेबी प्लांट निकल रहा है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो बहुत सारे मल्टीप्लाई होते रहते हैं जिसको आप डिवाइड करके कई सारे पॉट रेडी कर सकते हैं। और ये पिंक एग्लोनिमा है, इसमें बहुत सारे अलग-अलग नाम होते हैं, मुझे एकदम अच्छे से तो इनका नाम नहीं मालूम। एग्लोनिमा मतलब एग्लोनिमा ऐसा मैं बोलती हूँ। कई लोग इसको शायद वैलेंटाइन एग्लोनिमा भी बोलते हैं, pink aglaonema, lipstick aglaonema, snow white aglaonema, Chinese evergreen, बहुत सारे नाम अलग-अलग इसके आते हैं। और ये है लिपस्टिक एग्लोनिमा, देखिए इसको भी मैंने पचास रुपए में ख़रीदा था लगभग तीन साल पहले, तीन साढ़े तीन साल पहले, और आज मेरे गार्डन में इसके बहुत सारे प्लांट बन चुके हैं। ये स्नो वाइट को भी मैंने पचास रुपए में ही ख़रीदा था, बहुत छोटा सा प्लांट। और ये जो देख रहे हैं चाइनीज़ एवरग्रीन को, इसको मैंने फ्री में ऐड किया है अपनी एक फ्रेंड के यहाँ से लाकर। तो ये भी काफ़ी महँगे मिलने वाले प्लांट होते हैं, तो इसको भी आप डिवाइड करके एक से कई सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए ये, ये सबसे ज़्यादा महँगा मिलता है पिंक एग्लोनिमा, इसकी प्राइस साढ़े तीन सौ रुपये होती है। और नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो पेडिलेंथस है, डेविल्स बैकबोन भी बोला जाता है इसे, जिग जैग प्लांट भी बोला जाता है। और इसमें भी दो तीन वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी। ये वेरीगेटेड है, इसमें नॉन वेरीगेटेड भी आता है और छोटे-छोटे पत्तों वाला भी आता है फ्रेंड्स। तो इसके भी देखिए कई सारे नीचे से प्लांट मल्टीप्लाई होते रहते हैं, जिसको आप डिवाइड करके एक से कई सारे आप पॉट रेडी कर सकते हैं और इसकी कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाती है। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो सिंगोनियम का प्लांट है। सिंगोनियम में भी आपको बहुत सारी वैरायटी देखने को मिलेगी और यदि आप हैंगिंग बास्केट में लगाते हैं तो ये वाली वैरायटी ज़रूर लगाएँ। ये छोटे पत्तों वाली वैरायटी है और देखिए इस तरह से इसमें भी नए नए बेबी प्लांट निकलते रहते हैं जिसको आप डिवाइड करके कई सारे प्लांट रेडी कर सकते हैं। इसका भी वीडियो मेरे चैनल पर है। जब मैंने एक से कई सारे पॉट रेडी किए थे तो उसका वीडियो मैंने डाला हुआ है, आप चाहे तो देख सकते हैं। और काफ़ी खूबसूरत छोटे छोटे पत्तों वाला प्लांट होता है और इसमें पिंक वैरायटी भी आती है, वो भी बहुत सुंदर लगता है और बड़े पत्तों वाला भी सिंगोनियम का प्लांट आता है। नेक्स्ट जो प्लांट आप देख रहे हैं वो हमारा डाइफिनबेकिया है। ये भी नीचे से मल्टीप्लाई होते रहता है, कटिंग से भी लग जाता है और देखिए इस तरह से छोटे छोटे बेबी प्लांट भी निकलते रहते हैं जड़ के पास से, तो उसको भी आप सेपरेट करके नए नए प्लांट रेडी कर सकते हैं, नए पॉट तैयार कर सकते हैं। इसमें भी बहुत सारी वैरायटी आपको देखने को मिलेंगी ये जो डिफिनबेकिया है उसमें। और काफ़ी खूबसूरत प्लांट होता है, थोड़ा सा पॉइजनस होता है तो काम करते वक्त इसमें सावधानी ज़रूर रखें और पेट्स और जो छोटे बच्चे हैं उनसे ज़रूर बचाएँ इन प्लांट को, उन उनके संपर्क से ज़रूर बचाएँ इन प्लांट को। तो इसको भी आप तैयार कर सकते हैं फ्री में ही। और नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो फाइलोडेंड्रन की वैरायटी है। फाइलोडेंड्रन में भी बहुत सारी वैरायटी मिलती है। ये वाला जो प्लांट देख रहे हैं इसको भी मेरी फ्रेंड फ्रेंड तो नहीं कहूँगी, सब्सक्राइबर है मेरी प्यारी सब्सक्राइबर, हमेशा मैं उनका नाम लेती हूँ। इस में भी मैं आप उनका नाम लेना नहीं भूलूँगी। चंद्रकांता है उड़ीसा से, वो मेरे लिए ये गिफ्ट भेजी थी, ये जो फेलोडेंड्रन है। और ये वाला जो ट्रायंगल शेप वाला फेलोडेंड्रन है इसको मेरी फ्रेंड ने मुझे दिया था। तो देखिए इसको भी आप नीचे से मल्टीप्लाई होते रहता है और डिवाइड करके इसको भी आप नए नए प्लांट रेडी कर सकते हैं, नए नए प्लांट बना सकते हैं। देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये कटिंग से भी लग जाता है और नीचे से जो प्लांट रेडी होते रहते हैं, मल्टीप्लाई होते रहते हैं, तो उसको भी अलग करके आप नए प्लांट अपने गार्डन में ऐड कर सकते हैं। तो काफ़ी खूबसूरत इंडोर प्लांट होता है फाइलोडेंड्रन भी। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो एस्पेरागस फर्न है। फर्न की ही वैरायटी है और इसमें नीचे ट्यूबर होते हैं इसके भी छोटे-छोटे, और इसको भी आप डिवाइड करके कई सारे पॉट रेडी कर सकते हैं। मैंने कुछ दिन पहले ही बहुत सारे प्लांट तैयार किए थे इसके। हैंगिंग बास्केट में भी अच्छा लगता है और छोटे-छोटे पॉट में भी बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं स्पाइडर प्लांट है।
इसकी जो प्रोपगेशन होती है वो रनर से हो जाती है, रनर निकलते हैं उससे भी, और इसको डिवाइड करके भी आप नए नए प्लांट रेडी कर सकते हैं फ्रेंड्स। हैंगिंग बास्केट में बहुत सुंदर लुक आता है। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं उसे क्वाइन प्लांट बोलते हैं, डॉलर प्लांट बोलते हैं, और भी कई सारे नाम हैं, मैं मेंशन कर दूंगी स्क्रीन पर। और ये भी बहुत सुंदर दिखने वाला प्लांट होता है। और देखिए मैं छोटी सी इसकी कटिंग लेके आई थी और जिसके, जिससे ये देखिए कितने सारे नए नए प्लांट नीचे से मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो इसको भी आप डिवाइड करके नए प्लांट तैयार कर सकते हैं और हैंगिंग बास्केट के लिए बहुत सुंदर प्लांट है। नेक्स्ट जो प्लांट देख रहे हैं वो बटरफ्लाई प्लांट है। इसका भी और भी नाम है, उसको भी मैं मेंशन कर दूँगी स्क्रीन पर। और इसको भी यदि आप लगाना चाहे तो मल्टीप्लाई होते रहता है, ये भी बहुत सारे पॉट भर जाता है, तो डिवाइड करके आप कई सारे प्लांट तैयार कर सकते हैं। ये भी फ्लावरिंग प्लांट है, इसमें फ्लावर्स भी आते हैं। और ये तो मेरा बहुत छोटा प्लांट है और छोटे-छोटे ट्यूबर होते हैं इसके भी नीचे में, तो ये जब घना हो जाएगा तो काफ़ी सुंदर लगेगा। नेक्स्ट जो प्लांट है वो फ्लावरिंग प्लांट है, डेजी है, डेजी की वैरायटी है ये। और इसमें देखिए लाइट पर्पल कलर के फ्लावर आते हैं और इसमें भी बहुत सारे बेबी प्लांट नीचे से मल्टीप्लाई होते रहते हैं, जिसको आप डिवाइड करके एक से अनेक पॉट रेडी कर सकते हैं। मैंने काफ़ी बांटा है इस प्लांट को क्योंकि बहुत ज़्यादा मल्टीप्लाई होते हैं इसके प्लांट नीचे से फ्रेंड्स, इस तरह से। और इसके फ्लावर अभी इसी समय खिलते हैं, रेनी सीजन में खिलते हैं। बहुत सुंदर, देखिए इतना सुंदर दिखता है इसका फ्लावर, लाइट पर्पल कलर के। और नेक्स्ट जो प्लांट देखेंगे वो जरबेरा है। ये जरबेरा है, दो दिन पहले ही मैंने इसे डिवाइड करके अलग किया है। और इस प्लांट को भी आप आसानी से डिवाइड करके कई सारे रेडी कर सकते हैं। और विंटर सीजन में बहुत अच्छे से इसमें फ्लावरिंग चलती है। जरबेरा काफ़ी कॉस्टली प्लांट होता है जरबेरा भी। तो आज मैंने आप लोग से इन प्लांट्स को शेयर किया है जो काफ़ी कॉस्टली भी होते हैं। सभी प्लांट नहीं होते, लेकिन बहुत सारे ऐसे प्लांट मैंने आप लोग से शेयर किए हैं जो काफ़ी कॉस्टली भी होते हैं। तो मिलते हैं फिर, हैप्पी गार्डनिंग।